हम बेवफा तो हरगिज न थे, मगर हम वफा कर ना सके। दोस्तों, पुरानी फ़िल्मों के मशहूर एक्टर धर्मेंद्र की फ़िल्म शालीमार का ये जो गाना है, भक्तों के पापा के ऊपर ना बड़ा सटीक बैठ रहा है। अब भक्तों के पापा कौन, ये आप अच्छी तरीके से समझ रहे होंगे। गुजरात यूनिवर्सिटी में नमाज़ पर बवाल करने के आरोप के बाद अब गुजरात पुलिस एक्शन में आ गई है दोस्तों। गुजरात पुलिस वैसे एक्शन में है नहीं जैसे दिल्ली पुलिस बीते दिनों रही थी। भक्तों को धर्म परिवर्तन रटवाने के बाद अब खुद उनके पापा का हृदय परिवर्तन हो रहा है। दोस्तों, सत्ता में आने के बाद यूँ तो हमारे प्रधानमंत्री जी, शौकिया प्रधानमंत्री जी, उनका मूड कभी भी बदल जाता है। चुनाव से पहले कभी हाथी पर बैठकर काजीरंगा देखने पहुँच जाते हैं और एंट्री तो मानिए एकदम हीरो माफिक। कभी अरब में मंदिर के उद्घाटन के बाद अचानक अरबी बड़बड़ाने लग जाते हैं तो कभी डुबकी लगाने द्वारका पहुँच जाते हैं। मानिए प्रधानमंत्री ना हुए, व्लॉगर हो गए दोस्तों। हाँ वो बात अलग है कि मणिपुर की व्लॉगिंग करना मोदी जी शायद भूल जाते हैं, शायद गए होंगे कभी बिना फ़ोटो खिंचाए। दोस्तों, गुजरात पुलिस ने तो देखिए अंधभक्तों के एक एक करके जेल में भरना शुरू कर दिया है। क्या है पूरा मामला, कैसे गुजरात की सरकार जो है अंधभक्तों पर ही भारी पड़ रही है, कैसे पूरा मामला जो है अब संज्ञान में आया, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट पे दोस्तों। विदेश मंत्रालय ने इस पूरे मुद्दे पर क्या कुछ कहा है, सब कुछ बताऊँगी, आखिर तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा। नमस्कार, मेरा नाम है Jayanti Jha और आप देख रहे हैं Times Mail. दोस्तों, भक्तों के पापा लोग भक्तों को एक बार फिर ट्रोल करते हुए नजर आ रहे हैं। अहमदाबाद स्थित गुजरात यूनिवर्सिटी में शनिवार देर रात अंधभक्तों की भीड़ ने विदेशी छात्रों के साथ मारपीट की। वहीं इस पूरे मामले पर अब विदेश मंत्रालय ने बयान जारी कर दिया है। क्या बयान जारी किया है आगे आपको मैं बताऊँगी, उससे पहले जान लीजिए दोस्तों कि जिस तरीके से 2014 के बाद देश के अंदर एक खास धर्म के खिलाफ नफरत की अफीम बोई गई, उसी का नतीजा है कि अब नौजवान युवा पढ़ने वाले छात्र के अंदर भी अपने ही साथ पढ़ने वाले छात्रों के खिलाफ नफरत की भावना पनप रही है, जन्म ले रही है। ये बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है दोस्तों। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रणधीर जायसवाल ने यह कहा है कि अहमदाबाद की गुजरात यूनिवर्सिटी में जो हिंसा की घटना हुई है, इस पर राज्य सरकार अपराधियों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्यवाही कर रही है। दोस्तों, नफरत के तवे पर तप रहे इन मानसिक बीमार अंधभक्तों को गुजरात विश्वविद्यालय के एक छात्रावास परिसर में करीब 20 से 25 की संख्या बल के साथ घुसते हुए देखा गया और वहाँ पर विदेशी छात्रों के नमाज पढ़ने पर आपत्ति जताते हुए देखा गया। इन्होंने सभी छात्रों से मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए कहा दोस्तों। हालाँकि इस दौरान छात्रों के साथ लोगों ने बहस की और उन पर हमला भी कर दिया, ऐसा आरोप है। इन्होंने सोचा कि चलो थोड़ा धौंस जमाया जाए, क्योंकि सैया तो हमारे कोतवाल है ही, हमारा कोई क्या ही बिगाड़ सकता है। लेकिन भक्तों के पापा ने उनके ही साथ बड़ा वाला प्रैंक कर दिया दोस्तों, क्योंकि गुजरात विश्वविद्यालय में 300 से ज़्यादा अलग अलग देशों के बच्चे पढ़ते हैं। ऐसे तो देखिए, अगर कार्यवाही नहीं करते तो सो कॉल्ड विश्वगुरु की बहुत ही बड़ी वाली फजीहत होने वाली थी दोस्तों, वर्ल्ड वाइड बेइज्जती हो जाती। साथ ही पूरे विश्व में ये संदेश चला जाता कि केंद्र की मोदी सरकार मुसलमानों के अधिकारों का किस तरीके से हनन करती है। और तो और मुसलमानों के खिलाफ भारत में कितनी नफरत फैल चुकी है, ये भी संदेश दोबारा चला जाता। दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी जी ने शायद हो सकता है इसी वजह से भक्तों के साथ प्रैंक कर दिया, लेकिन इतनी बेइज्जती के बाद भी अंधभक्तों की रूह को ठंडक नहीं पहुँची। बता देना चाहते हैं, इस पूरे मामले पर करीब 25 लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है और इस मामले की जाँच के लिए नौ टीमें गठित की गई है। क्राइम ब्रांच ने दो लोगों की गिरफ्तारी की है दोस्तों, यानी अंधभक्तों के साथ उनके पापा फुल मोए मोए कर रहे हैं। इंदरलोक इलाके में जो हुआ था वो आपको याद होगा कि जुम्मे के नमाज़ के वक्त एक दिल्ली पुलिस का सिपाही या कह लीजिए सब इंस्पेक्टर आता है वर्दी में और लात मारता है एक नमाजी को दोस्तों। बिल्कुल यही मानसिकता लोगों के अंदर, खासकर हिंदू संगठन के कार्यकर्ताओं के अंदर इस कदर पनप रही है कि रात में यूनिवर्सिटी में घुसकर कानून को अपने हाथ लेने से भी ये लोग संकोच नहीं करते। देखिए, वो अलग बात है कि आप कार्यवाही कर रहे हैं, आप इनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्यवाही करेंगे, इनको सजा दिलाएँगे, ये सारी बातें अपनी जगह ठीक है। सवाल सीधा सा ये पूछा जाना चाहिए कि भाई ये लोग, इनके अंदर ये खौफ था क्यों नहीं कि अगर हम ऐसा कुछ करेंगे तो हमारे खिलाफ कार्रवाई हो सकती है? इनके अंदर ऐसा कोई खौफ क्यों नहीं था? सबसे ज़रूरी बात है दोस्तों, कोई भी इतना बड़ा कदम उठाने से पहले अगर कुछ नहीं सोच रहा है, अगर किसी वजह को उसने अपने दिमाग में फिट नहीं बैठाया है कि मेरे साथ क्या हो सकता है, मेरे ऊपर क्या कानूनी कार्रवाई हो सकती है, इसका मतलब उसे कानून का खौफ नहीं है, उसे किसी भी तरीके के संवैधानिक पदों पर बैठे व्यक्तियों का खौफ नहीं है, उसे सरकार का खौफ नहीं है। तो क्या भारतीय जनता पार्टी ने इन लोगों को इतनी शय दे दी है कि अब भाजपा की सरकारों से डरना बंद कर दिया है इन लोगों ने, कानून को अपने हाथ में लेना शुरू कर दिया है? हालाँकि देखिए, विदेश मंत्रालय ने खुद उन तमाम छात्रों से संपर्क साधा है, ऐसा बताया जा रहा है, और सख्त से सख्त कार्यवाही करने की बात कही है कि जितने भी लोगों के साथ, जितने भी छात्रों के साथ मारपीटाई हुई है, उन, उनके ऊपर कार्यवाही की जाएगी जिन लोगों ने ये कुकृत्य किया है। देखिए, अगर इस पूरे मामले को देखा जाए दोस्तों, पहली दफा नहीं है ऐसा जब बाहर से आए अतिथियों के साथ, एक तरीके से अगर कोई बाहर से छात्र पढ़ने आता है हमारे देश में तो वो मेहमान है, भारत का मेहमान है। हमारे यहाँ कहा जाता है अतिथि देवो भवा, यानी अतिथि जो आता है बाहर का वो देव समान है हमारे लिए, यानी भगवान समान है, वो ऊपर वाला समान है। उसकी हम जितनी इज़्ज़त करेंगे, हम जितना सम्मान करेंगे, दुनिया के दूसरे देशों में जाकर वो भारत की उतनी तारीफ़ करेगा। इसलिए हम खातिरदारी में कोई कमी नहीं छोड़ते। लेकिन क्या इसको खातिरदारी कहा जाता है जो वीएचपी ने किया है? क्या इसको खातिरदारी कहा जाएगा? वो जाकर क्या कहेंगे? जहां जहां से वो आए हैं, अफ़गानिस्तान, उज्बेकिस्तान अलग अलग जगह से दोस्तों छात्र पढ़ने के लिए भारत में आते हैं अलग अलग कोर्सेज की पढ़ाई करने के लिए आते हैं। जब जो चीज़ उनके साथ घटित हुई है, जब वो बाहर जाएँगे तो यही हूबहू बताएँगे लोगों को कि ये ये हुआ है हमारे साथ भारत में। फिर क्या होगा? इंटरनेशनल लेवल पर फुल फजीहत, फुल बेइज्जती। कौन है इसका जिम्मेदार? ऐसे लोग जो गुजरात यूनिवर्सिटी में घुस आए, ये लोग दोस्तों सिर्फ़ एक राज्य में नहीं है, ये अलग अलग राज्यों में बड़ा सा गुट फैला हुआ है। और ये बात तो आप भी अच्छी तरीके से जानते हैं, अलग अलग राज्यों से सामने आती रहते, आते रहते हैं मामले। ये तो चलिए गुजरात यूनिवर्सिटी का मामला है, वो गुजरात जहाँ से हमारे देश के प्रधानमंत्री जी आते हैं, गृह क्षेत्र है उनका, जहाँ से हमारे देश के गृह मंत्री जी आते हैं, यानी उनका भी गृह क्षेत्र है, जहाँ से हमारे देश के स्वास्थ्य मंत्री जी आते हैं मनसुख मंडाविया जी, उनका भी गृह क्षेत्र बताया जाता है। बहुत से ऐसे मोदी मंत्रिमंडल में नेतागण हैं जो इसी गुजरात से आते हैं। गुजरात को एक गुजरात मॉडल की तरह पेश किया जाता है। दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी जी कर्नाटक से लेकर अलग अलग राज्यों तक गुजरात मॉडल की मिसाल देते नहीं थकते हैं। लेकिन मान लीजिए अगर ये सारी चीजें बाहर जाती तो फिर आपसे पूछा जाएगा कि क्या गुजरात मॉडल की परिभाषा यही है जो हम देख रहे हैं मोदी जी? सवाल पूछा जाएगा। दोस्तों, इस पूरी खबर पर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।
अगर अभी तक आपने हमारे चैनल Times Mail को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें।